नमस्कार दोस्तों, parma Education के यूट्यूब चैनल पे आप सभी भाई बहनों का स्वागत करते हैं। आज बात करेंगे hindi shikshan की, जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं। आप लोगों देख के समझ ही सकते हैं कि कितने महत्वपूर्ण टॉप प्रश्न हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न पे, जो टॉप यहाँ पे टॉप पंद्रह प्रश्न रखे गए हैं, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। ये तीन से चार बार आ चुके हैं इनमें से जो प्रश्न है, ठीक है। आप लोग इतना याद रखिएगा कि दो नंबर तो यहाँ से श्योर है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे अपने पहले प्रश्न की ओर, ठीक है। और जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और वीडियो को हमारे शेयर कर दीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन जैसे ही लाइव आए आप लोगों के समझ पहुँच जाए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न क्या कर रहा है कि एक भाषा शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है। करा है कि अगर आप एक शिक्षक हैं तो आपके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है। पहला करा है कि भाषा का आकलन सबसे महत्वपूर्ण है। दूसरा कह रहा है कि बच्चों को भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना, और यहाँ पे तीसरा करा है कि भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया, और यहाँ पे चौथा कह रहा है कि भाषा की पाठ्य पुस्तक। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा? अगर आप एक शिक्षक हैं तो आपके लिए विद्यालय में सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा? तो यहाँ पे पहला सही होगा, दूसरा सही होगा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे देखिए भाषा की, भाषा बच्चों को भाषा को प्रयोग करने के अवसर उपलब्ध करना, ठीक है। बालक को जितना अवसर आप, आप देंगे भाषा सीखने के लिए उतने ही अच्छे से भाषा का प्रयोग कर सकता है, ठीक है। तो यही महत्वपूर्ण होगा शिक्षक के लिए, ठीक है। शिक्षक के लिए यही महत्वपूर्ण होगा कि बच्चों को आप अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध कराएँ, ठीक है। अधिक से अधिक उन्हें अवसर के माध्यम से रुचि रुचि उत्पन्न कराएँ ताकि अधिक से अधिक सीख सके। तो पहला आंसर पहले का हमारा दूसरा राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा प्रश्न हमारा क्या कर रहा है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि भाषा की कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से क्या उपेक्षा करता है, ठीक है। यानी कह रहा है कि एक भाषा का शिक्षक है वो बच्चों से विद्यालय में क्या उपेक्षा करता है। पहला कह रहा है कि सांस्कृतिक, संस्कृत निष्ठ भाषा में जवाब दे, यानी संस्कृत में ही बालक जो है अपने प्रश्नों का उत्तर दे। और दूसरा कह रहा है कि बच्चे अपने मातृभाषा में बिल्कुल प्रयोग न करें, यानी अपने बच्चे जो होते हैं अपने मातृभाषा का बिल्कुल भी प्रयोग करके उत्तर न दें। और दूसरा का तीसरा कह रहा है कि बच्चे सवालों के बदे बधाए जवाब दें। और तीसरा कर चौथा कह रहा है कि बच्चे सवालों के बदे बदे जवाब दें, यहाँ पे नहीं की बात कर रहा है और यहाँ पे दें, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा हमारा, जल्दी से आंसर बताइए। यहाँ पे दूसरे कौन सा सही होगा, पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा या फिर चौथा। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि यहाँ पे देखिए बधे बधाए प्रश्न न दें, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है कि बधे बधाए प्रश्न दें, ठीक है, यानी जो आप चाहते हैं वैसे ही उत्तर दें, ठीक है, अपने तर्क वितर्क करके न दें, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा यहाँ पे तीसरा पे जाएगा। क्यों जाएगा? यहाँ पे देखिए बधे बधाए प्रश्न न दे, जब जवाब न दे, यानी खुले अंक वाले प्रश्न, यानी अपने तर्क के आधार पे बालक जो होते हैं वो शिक्षक के जो प्रश्न है उसके जवाब दें, ठीक है। तो यहाँ पे बधे बधाए नहीं अभिसारी होगा, ठीक है, अभिसारी, ठीक है, अभिसारी यानी यानी यहाँ पे बालक को खुले स्वतंत्र रूप से जवाब देने के लिए प्रेरित करना चाहिए, ठीक है। तो दो, दूसरे का हमारा राइट आंसर जो जाएगा तीसरे के साथ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न पे, देखते हैं तीसरा प्रश्न क्या कर रहा है यहाँ पे।
एक बार शेयर करिए, ठीक है, ये एक बार शेयर करिए, रोज़ रोज़ कहना पड़ता है शेयर करने के लिए, ठीक है। तो कम से कम आज तो कम से कम बीस से ऊपर पहुंचाइए अपनी संख्या, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या कह रहा है यहाँ पे हमारा तीसरा प्रश्न कि भाषा स्वयं में, यानी भाषा स्वयं में क्या है। पहला कह रहा है कि एक नियमबद्ध नियमबद्ध व्यवस्था है, दूसरा करा है एक जटिल चुनौती है, तीसरा करा है कि एक विषय मात्र है, और चौथा करा है संप्रेषण का एकमात्र साधन है। तो राइट आंसर कौन सा होगा, आप लोग देख के ही जान सकते हैं कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा, पहला होगा, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो तीसरे का आंसर बताइए जल्दी से, और सभी लोग कमेंट करिए, जितने लोग हैं कम, कम से कम उतने ही लोग तो कमेंट करिए, ठीक है, तभी ना पता चलेगा कि कितने लोग कमेंट कर रहे हैं, कितने लोग नहीं। तो यहाँ पे तीसरे का राइट आंसर जो जाएगा हमारा पहला जाएगा, ठीक है। भाषा जो है एक स्वयं में एक नियमबद्ध है, ठीक है, एक क्रम में चलता है, ठीक है, एक क्रम में चलता है, ठीक है। यहाँ पे तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा पहला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक जटिल चुनौती नहीं है भाषा, ठीक है, और एक विषय मात्र भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे संप्रेषण का एक एकमात्र साधन, एकमात्र साधन नहीं है, बहु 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 अल्पक साधन है, ठीक है। यहाँ पे किसी भी प्रकार से अब आप भाषा का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर जो जाएगा हमारा तीसरे का यहाँ पे पहला जाएगा, ठीक है, राइट आंसर पहला होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने चौथे प्रश्न पे, देखते हैं चौथा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। देखिए चौथा प्रश्न ये कह रहा है कि भाषा का प्रयोग कर सकते हैं, कहाँ कर सकते हैं, केवल मुद्रित सामग्री के में होता है। और यहाँ पे दूसरा जो कह रहा है कि जीवन के विभिन्न संदर्भों में, और तीसरा कह रहा है कि केवल परीक्षाओं में, चौथा कह रहा है कि केवल पाठ्यपुस्तक में ही होता है, ठीक है। भाषा का प्रयोग कहाँ कहाँ आप करते हैं, ठीक है, तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि इसे बताना नहीं, बताना नहीं पड़ सकता है, क्योंकि इसे आप लोग जान सकते हैं, ठीक है। केवल मुद्रिक में किया जा सकता है, ठीक है, या फिर यहाँ पे कह रहा है, देखिए हमारा कह रहा है कि जीवन के विभिन्न संदर्भों यानी अलग अलग स्तर पर, ठीक है, अलग अलग परिवेश में, अलग अलग वातावरण में भाषा का प्रयोग आप माहौल में कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि केवल परीक्षा में ही भाषा का प्रयोग होता है और कहीं नहीं होता है, ये तो हमारा गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पे केवल पाठ्यपुस्तक में ही भाषा का प्रयोग है, ये भी गलत है, ठीक है। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे दूसरे के साथ जाएगा, ठीक है। तो चौथे का राइट आंसर जाएगा दूसरे के साथ, जीवन के विभिन्न संदर्भों में कर सकते हैं, ठीक है। एक जगह से दूसरे जगह जाने में भाषा का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, ठीक है। बोलचाल के माध्यम से आप अपनी बातों को दूसरे के समझ रख सकते हैं या दूसरे की बातों को समझ सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा दूसरे के साथ जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं पांचवा हमारा क्या कह रहा है, ठीक है। पांचवा भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि यहाँ पे यहाँ कह रहा है कि बच्चे अपने परिवेश, ठीक है, यहाँ पे देखिए कह रहा है कि बच्चे अपने परि बच्चे अपने यह परिवेश में स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, इसका एक निहितार्थ है, ठीक है, निहितार्थ है। क्या है, पहला कह रहा है कि बच्चे को केवल लक्ष्य भाषा का आ, का ही परिवेश उपलब्ध कराया जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा कह रहा है कि बच्चों को अत्यंत सरल भाषा का परिवेश उपलब्ध करना चाहिए, और तीसरा कह रहा है कि बच्चे को बिल्कुल भी भाषा नहीं पढ़ाना चाहिए, चौथा कह रहा है कि बच्चों को समृद्ध भाषा परिवेश उपलब्ध करना चाहिए। तो राइट आंसर कौन सा होगा, आप लोग देखिए कि जान सक जान गए हैं, ठीक है। यहाँ पे केवल की बात क्या है, ये भी गलत हो गया, ठीक है। केवल पे जहाँ दे सिर्फ एक पे बल दे वो गलत है हमारा। अत्यंत सरल भाषा का बच्चों को उपलब्ध कराएँ, ये भी गलत है, ठीक है। भाषा जो होता है जटिल भी होती है और सरल भी होती है, ठीक है, तो दोनों हो सकता है। यहाँ पे ये तीसरा दूसरा गलत होगा। यहाँ कह रहा है बच्चे को बिल्कुल भी भाषा ना पढ़ाई जाए, भाषा नहीं सीखेगा बालक तो कैसे परिवेश में ढलेगा, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा चौथे के साथ जाएगा। जब तीनों गलत हो गए हमारा, ठीक है, तो यहाँ पर चौथा हमारा राइट होगा, ठीक है। विभिन्न यहाँ पे समृद्ध भाषा का उपलब्ध कराना चाहिए परिवेश, ठीक है, ताकि बालक जो होते हैं अच्छे से सीख सकें, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने छठे प्रश्न पे। देखते हैं छठा प्रश्न हमारा क्या कर रहा है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका सबसे पहले देखते हैं उत्तर किस किसका आता है, ठीक है, सबसे पहले किसका उत्तर आता है, ठीक है, सबसे पहले किसका उत्तर आता है, देखते हैं किसका आता है सबसे पहले उत्तर। ये कह रहा है यहाँ पे देखिए, कह रहा है कि भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य क्या होता है। पहला कह रहा है दूसरों की की बात समझना, और यहाँ पे तीसरा दूसरा कह रहा है कि अपनी बातों की पुष्टि के लिए तर्क देना, और यहाँ पे कह रहा है विभिन्न स्थितियों में भाषा का प्रयोग प्रयोग करना, ठीक है, और प्रभावी प्रयोग करना। अभी चौथा कह रहा है कि अपनी बात को सीख कहना और सीखना, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा जाएगा हमारा, जल्दी से बताइए। यहाँ पे पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर यहाँ पे देखिए कि बता सकते हैं कि इसका राइट आंसर तीसरा जाएगा, क्योंकि विभिन्न स्थितियों यानी कैसी भी स्थिति हो भाषा का प्रयोग आप कर सकते हैं और प्रभावी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे तीसरा, कोई शक नहीं है इसे बताने के लिए, ठीक है। तो ये राइट आंसर हमारा यहाँ पे यहाँ पे छठे का तीसरा ही जाएगा, ठीक है। विभिन्न स्थितियों यानी कैसी भी स्थिति हो आप भाषा को सीखने सिखाने का उद्देश्य यही होता है कि बालक कैसे सीख रहा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सातवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। देखिए सातवां ये कह रहा है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, अपने में ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि भाषा अर्जन का महत्वपूर्ण है, यानी भाषा अर्जन में महत्वपूर्ण क्या है, यानी भाषा अर्जन, भाषा सीखते समय आप किसी बालक सीख रहा है तो उसमें महत्वपूर्ण क्या है। पहला कह रहा है भाषा का शिक्षक, यानी भाषा जो सिखा रहा है शिक्षक महत्वपूर्ण है। दूसरा कह रहा है भाषा के विभिन्न रूपों का प्रयोग, और यहाँ पे कह रहा है भाषा का व्यवहार कैसा है, और यहाँ पे कह रहा है कि पाठ्य पुस्तक, ठीक है। तो राइट आंसर इसमें कौन सा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सभी आपस में एकदम बहुत ही महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि भाषा का शिक्षक, अगर भाषा का शिक्षक का को ज्ञान नहीं होगा, ठीक है, तो भाषा नहीं सिखा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये भी महत्वपूर्ण है। दूसरा कह रहा है विभिन्न रूपों में प्रयोग करना, ठीक है। भाषा अर्जन यानी भाषा को सीखने के बाद आप कैसी भी स्थिति हो उसमें प्रयोग करें, ठीक है। भाषा का व्यवहार यानी भाषा का कोई व्यवहार नहीं होता, ठीक है। भाषा आपके सीखने के ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। पाठ पाठ्य पुस्तक यानी पाठ्य पुस्तक कैसी भी हो, अब पर भाषा जो होती है आपके रुचि पे निर्भर करती है, ठीक है, कैसे आप सीख रहे हैं, ठीक है। पाठ्य पुस्तक से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे बचा हमारा दूसरा, यहाँ पे दो बचा, ठीक है। दोनों में से कौन सा राइट आंसर, तो दोनों में से हमारा यहाँ पे दूसरा सही है, क्योंकि विभिन्न रूपों में प्रयोग करने की बात कर रहा है भाषा का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने आठवें प्रश्न में देखते हैं। आठवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि बच्चों की भाषा संबंधित क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रखना संभव है, ठीक है, किसमें संभव है। यहाँ पे कह रहा है कि मौखिक परीक्षा में, पोर्टफोलियो में, उत्तर पुस्तिकाओं में, लिखित परीक्षा में। तो बताइए जल्दी से कि भाषा संबंधित जो क्रमिक प्रगति है यानी क्रम से चलने वाली प्रगति का लेखा जोखा आप किसमें रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जल्दी से बताइए आंसर कौन सा होगा हमारा, पहला सही होगा, दूसरा सही होगा, तीसरा सही होगा या फिर चौथा। तो राइट आंसर इसका जल्दी से बताइए आप लोग।
आठवें का, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो पोर्टफोलियो होता है इसमें आप लेखा जोखा संभव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मौखिक परीक्षा नहीं, उत्तर पुस्तिका नहीं, उत्तर पुस्तिका में आपके जवाब होते हैं, मौखिक परीक्षा में आप पूछते हैं और लिखित परीक्षा में बालक खुद बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्रमिक प्रगति की बात किया है, लेखा जोखा करने की बात किया है तो पोर्टफोलियो में होता है, ठीक है। शिक्षक द्वारा आपकी क्या विकास हुआ है डायरी में नोट करना, ठीक है। पोर्टफोलियो के माध्यम से ही आप क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रख रखना संभव हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे बच्चों का लेखा जोखा शुरू से आने से लेके लास्ट तक बालक क्या एक्टिविटी कर रहा है पोर्टफोलियो के माध्यम से उसका लेखा जोखा शिक्षक के माध्यम से होता है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा दूसरे के साथ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नौवें प्रश्न पे, देखते हैं नौवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। देखिए यहाँ पे नौवां ये कह रहा है कि भाषा की पाठ्य पुस्तक के पुस्तकें यानी भाषा की जो पाठ्य पुस्तकें हैं कैसी होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि साध्य साध्य है, दूसरा कह रहा है कि भाषा सीखने का सिखाने का एकमात्र संसाधन है, ठीक है। नहीं, भाषा सीखने सिखाने का एकमात्र साधन नहीं हो सकता, ठीक है। और यह साध्य नहीं हो सकता है, केवल सत्य ही नहीं हो सकता, भाषा भी गलत हो सकती है, ठीक है। आप कैसे लिख रहे हैं लिखावट के आधार पे, आपकी जो रचना है उसके आधार पे निर्भर करता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि अभ्यास अभ्यास परक होना चाहिए, यानी बार बार अभ्यास करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखिए पूछा है भाषा की पाठ्य पुस्तक कैसी होनी चाहिए, ठीक है। पाठ्य पुस्तकें किस पे निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए भाषा का जो पाठ्य पुस्तक होता है एक साधन होता है भाषा को सीखने के। राइट आंसर हमारा चौथे के साथ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए सत्य की बात किया है, सत्य नहीं है, ठीक है। अब भाषा कई प्रकार की होती हैं, ठीक है। यहाँ पे करा सीखने सिखाने का एकमात्र साधन नहीं, कई साधन हो सकते हैं, ठीक है। और अभ्यास परक, ठीक है, अगर भाषा है तो अभ्यास परक आप अभ्यास के द्वारा सीखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या, क्या रहा है हमारा यहाँ पे चौथा कि एक साधन है, भाषा सीखने का एक साधन है पाठ्य पुस्तकें, ठीक है। उसमें क्या लिखा है उसके द्वारा आप भाषा का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा जाएगा चौथे के साथ, ठीक है। राइट आंसर किस पे जाएगा हमारा चौथे के साथ, ठीक है। साधन है, ठीक है। पाठ्य पुस्तकें क्या है हमारी भाषा सीखने का एक साधन है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने दसवें प्रश्न पे, देखते हैं दसवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि पत, यहाँ पे पत्र पत्रिकाएं भाषा सीखने में कैसी हैं, ठीक है। बाधक हैं, यानी पत्र पत्रिकाएं जो होती हैं बालक के भाषा सीखने में बाधक होती हैं, ठीक है। ये तो हमारा गलत हो गया, ठीक है। पत्र पत्रिकाओं के द्वारा बालक जो होता है रोज की गतिविधियों को जान सकता है, ठीक है। क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है जान सकता है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि त्रुटियों को बढ़ावा देती है, नहीं, ये भी गलत हो गया। बड़ों को बड़ों के पढ़ने की वस्तु है, नहीं, इसे जो पत्र पत्रिकाएं होती हैं कोई भी पढ़ सकता है, ठीक है। तो ये भी हमारा गलत हो गया। एक साधक है, ठीक है, साधक के रूप में है, यानी आप किस प्रकार से सीख रहे हैं, ठीक है, उसके रूप में है। रोज़ की क्रिएटिविटी उसमें पत्र पत्रिकाएँ में देती हैं। जैसे में आप लोगों को समझ सकते हैं कि पत्र पत्रिकाओं से आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पे समाचार पत्र, ठीक है, समाचार, ठीक है, समाचार पत्र होता है, ठीक है। समाचार पत्र में क्या होता है, रोज की एक्टिविटी रही होती है और इसे कोई भी पढ़ सकता है। ये नहीं कि सिर्फ बुजुर्ग ही पढ़ सकते हैं, इसमें त्रुटि को बढ़ावा नहीं दे दिया जा सकता, ठीक है, और बाधक नहीं हो सकता, ठीक है। राइट आंसर जो जाएगा हमारा चौथे के साथ जाएगा, ठीक है। हमारा चौथा साधक है, ठीक है, एक भाषा सीखने के लिए एक साधक है, ठीक है, भाषा सीखने में एक साधक यानी आपको सफल बनाने के लिए एक साधक है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा साधक के में जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने ग्यारहवें प्रश्न में, देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। देखिए कह रहा है कि बच्चों को भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका क्या हो सकता है। कह रहा है कि बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका हो सकता है, क्या हो सकता है, लिखित परीक्षा के द्वारा हो सकता है। यहाँ पे कह रहा है कि प्रश्नों के उत्तर देना, ठीक है, और यहाँ पे कह रहा है कि प्रश्न पूछना और, और पढ़ी पढ़ी गई सामग्री के पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना, और यहाँ कह रहा है कि श्रुत लेख, ठीक है। तो ग्यारहवें के आंसर कौन सा हमारा होगा, यहाँ पे देख के ही पता चल सकता है आप लोगों को। राइट आंसर जो जाएगा हमारा ना तो पहला होगा, ठीक है, लिखित परीक्षा के द्वारा आप क्या कर सकते हैं, आकलन सर्वाधिक प्रभावी नहीं हो सकता, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि बच्चों, यानी यहाँ पे देखिए लिखित परीक्षा में क्या होता है, बालक, आप ये बालक से कुछ प्रश्न दे देते हैं कॉपी पे और बालक अपने अनुसार यहाँ पे उत्तर देता है, ठीक है, सही या गलत का उत्तर देता है, ठीक है। तो इसमें आप उसका आकलन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो तुक्का भी मार सकता है सही गलत में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि प्रश्नों के उत्तर देना, ठीक है, प्रश्नों के उत्तर के आधार पे आप उसका आकलन नहीं कर सकते, ठीक है। आकलन कर सकते हैं लेकिन सर्वाधिक आकलन यानी सही तत्व नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए तीसरा कह रहा है कि प्रश्न पूछना, पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना, ठीक है, यानी बालक जो प्रश्न पढ़ रहा है, ठीक है, उस पर उसमें कि क्या उसकी प्रतिक्रिया है, यानी क्या उसकी कमी है, क्या उसको नहीं आ रहा है, उसको शिक्षक से पूछना, ठीक है, फिर इसके बाद प्रतिक्रिया व्यक्त करना, ठीक है, यही राइट आंसर होगा। यहाँ पे श्रुत लेख नहीं होगा, ठीक है, सुन के लिखना नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे तीसरा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए चौथा करा है कि श्रुत लेख, यानी आप सुनेंगे सुनेंगे फिर इसके बाद लिखेंगे, ठीक है, लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा नहीं होगा, प्रभावी नहीं कर सकता है, यानी एक तरफ से बोला जा रहा है और एक तरफ से आप नकल कर रहे हैं, ठीक है, केवल नकल कर रहे हैं, ठीक है। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा तीसरे के साथ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने बारहवें प्रश्न पे, देखते हैं बारहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। एक बार फिर से कहेंगे कि शेयर कर दीजिए, एक बार शेयर करिए वीडियो को, ठीक है, और अपने अपने ग्रुपों में शेयर करिए, ठीक है, ग्रुपों में शेयर करिए। और चलिए देख लेते हैं क्या कह रहा है यहाँ पे कि पूछना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना, परिचर्चा का भाग लेना, वर्णन करना, ये है क्या है, केवल केवल साहित्यिक गतिविधियां हैं। दूसरा कह रहा है भाषा आकलन का तरीका मात्र है। तीसरा कह रहा है कि भाषा सीखने सिखाने का आकलन के तरीके हैं, और यहाँ पे केवल शिक्षण पद्धतियाँ, ठीक है। तो राइट आंसर बारहवें का हमारा कौन सा जाएगा, यहाँ पे जल्दी से बताइए। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि पूछना एक हो गया, दूसरा प्रतिक्रिया दो, व्यक्त करना तीन, परिचर्चा करना चार, और भाग लेना यहाँ पे पाँच, और यहाँ पे वर्णन करना छः, ठीक है। ये छह किसी में समाहित है, ठीक है, छह किसी में समाहित है, ठीक है। यहाँ पे पूछना, प्रतिक्रिया व्यक्त करना, परिचर्चा लेना, और यहाँ पे कहना कि वर्णन करना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा हमारा, पहला होगा साहित्यिक होगा, या फिर दूसरा भाषा आकलन के तरीके मात्र। यहाँ पे तीसरा करा है कि भाषा सीखने सिखाने का आकलन के के तरीके, और यहाँ पे कह रहा है चौथा कि केवल शिक्षण पद्धतियाँ। तो राइट आंसर जो जाएगा इसका कौन सा हमारा पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे बारहवें का हमारा तीसरे पे जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए सीखने सिखाने, ठीक है, भाषा सीखने सिखाने तथा आकलन का एक तरीका, ठीक है, यहाँ पे देखिए पूछ रहा है, ठीक है, तो आकलन कर रहा है, ठीक है, यानी अपना भाषा का पूछ रहा है और प्रतिक्रिया दे रहा है, ये भी आकलन कर रहा है और परिचर्चा, ठीक है, एक दूसरे से चर्चा परिचर्चा कर रहे हैं और वर्णन कर रहे हैं किसी पे, ठीक है, कोई भाषा है या फिर कोई प्रश्न है उस पर वर्णन कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर जो आएगा भाषा सीखने सिखाने और आकलन का तरीके हैं, ठीक है, तो राइट आंसर हमारा आप लोग जानी गए कि तीसरा होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने तेरहवें प्रश्न पे, देखते हैं तेरहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है यहाँ पे। ये भी देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण कह रहा है कि बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में क्या होता है। कह रहा है कि भाषा का आकलन होता है, दूसरा कह रहा है कि बच्चों को भाषा प्रयोग करने के अवसर उपलब्ध कराना, और यहाँ पे कह रहा है कि भाषा त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया, और चौथा कह रहा है भाषा पाठ्य पुस्तक, ठीक है, भाषा की पाठ्य पुस्तक है, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा जाएगा हमारा, पहला होगा, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर जल्दी से बताइए आप लोग कौन सा होगा, पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। तो इसका आंसर जो होगा हमारा जल्दी से बताइए। तो कमेंट सभी लोग एक बार कमेंट करिए, ठीक है, कमेंट सभी लोग करिए, ठीक है, एक बार हैंड हैंड कमेंट करिए, ठीक है, एक बार हैंड वाला कमेंट करिए, ठीक है, एक बार, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा या फिर चौथा। तो राइट आंसर जो होगा हमारा तेरहवें का जो होगा दूसरा होगा, ठीक है, यहाँ पे दूसरा, ठीक है। यहाँ पे क्या कर रहा है कि देखिए बहुभाषिक और सांस्कृतिक कक्षा में क्या होता है, बच्चों को भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध करना चाहिए जिससे अधिक से अधिक भाषा का उनको ज्ञान हो सके, ठीक है। यहाँ पे बहुभाषिक कक्षा में होता है क्या होता है, आप लोग पता ही होगा कि अलग-अलग जगह से, अलग-अलग समाज से, अलग-अलग वातावरण से बालक आते हैं, उनकी भाषा अलग होती है, उनकी संस्कृति अलग होती है। तो चर्चा पर चर्चा यानी समूह सहभागिता को बढ़ावा देके उनको यहाँ पे भाषा का प्रयोग करके अवसर उपलब्ध कराना, आपस में सीख सकें, ठीक है। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे दूसरे पे जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने चौदहवें प्रश्न पे, ठीक है, एक बार चौदहवें प्रश्न पे चलते हैं, ठीक है, और देख लेते हैं चौदहवां प्रश्न क्या करा है। भाषा के व्याकरण की समझ को, यानी भाषा के जो व्याकरण है उसकी समझ को क्या कहते हैं, ठीक है, भाषा के व्याकरण की समझ को क्या कहते हैं। पहला करा है कि केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना सही, समझ को आंका जा सकता है। और यहाँ पे करा है कि केवल लघु उत्तर यहाँ पे प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए। और यहाँ पे तीसरा करा है कि निबंधनात्मक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए। चौथा करा है कि संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंका जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताइए यहाँ पे कि यहाँ पे देखिए करा कि भाषा के व्याकरण की समझ को कैसे आप आंक सकते हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्न के द्वारा, लघु उत्तरीय प्रश्न के द्वारा, निबंधनात्मक प्रश्न के द्वारा, यहाँ पे संदर्भ परक माध्यम से, यहाँ पे संदर्भ परक की बात किया है, ठीक है। तो आप लघु यहाँ पे देखिए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के केवल माध्यम से आप नहीं आंक सकते, ठीक है, उनको समझ में, उनको व्याकरण की समझ को नहीं जान सकते, ठीक है। लघु उत्तरीय बड़े बड़े लिखने से कुछ नहीं होगा, ठीक है।
निबंधनात्मक, ठीक है, यहाँ पे देखिए बालक तर्क करता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये चौथा क्या कर रहा है हमारा, ये भी सही हो सकता था, लेकिन यहाँ पे संदर्भ परक यानी जो उनको उनके समक्ष, ठीक है, यहाँ पे देखिए जो उनके समक्ष जो शब्द रखे जा रहे हैं, ठीक है, बालक के समक्ष, ठीक है, उसको क्या करना है बालक में, ठीक है, बालक, ठीक है, बालक के समक्ष, ठीक है, समक्ष उसका व्याख्या, ठीक है, व्याख्या और उदाहरण के माध्यम से, ठीक है, उदाहरण के माध्यम से बालक को सिखाने का प्रयत्न करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि संदर्भ परक, ठीक है, प्रश्नों के माध्यम से, यानी जो प्रश्न है उसके संदर्भ सहित, यानी व्याख्या उदाहरण दे के, ठीक है, उदाहरण दे के, ठीक है, उदाहरण के माध्यम से हम यहाँ पे सिखा सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे चौथा जाएगा, ठीक है, चौदहवें का हमारा चौथा जाएगा, ठीक है। तो लगभग सभी लोगों का ही सही आया है, ठीक है। चलिए पंद्रहवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पंद्रहवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। देखिए यहाँ पे पंद्रहवां कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है, कह रहा है कि कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य है, यानी चारों ऑप्शन में से कौन सा भाषा शिक्षण का यहाँ पे उद्देश्य है। तो देखते हैं कौन कौन सा सही होता है हमारा। पहला देख लीजिए, कह रहा है कि निजी अनुभवों के आधार पर भाषा सृजनशील प्रयोग करना, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है कि भाषा सीखने सिखाने की त्रुटियाँ बिल्कुल बिल्कुल न करना। और यहाँ पे कह रहा है कि भाषा की बारीकी और संदर्भ परक संदर्भ बोध सही रूपों में समझने की क्षमता को यहाँ पे हतोत्साहित करना, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है देखिए भाषा के व्याकरण को सीखने पर बल देना, ठीक है, ये हमारा गलत हो गया। भाषा के सीखने के व्याकरण पे जो सीखने पे बल नहीं दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए निजी, यहाँ पे देखिए यहाँ पे पहले ही हमारा गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पे सृजनशील दिया है, अगर सभी के लिए बात करता, ठीक है, सभी के लिए बात करता, ठीक है, तो हमारा ये पहला सही होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या किया है उसने बड़ी चालाकी से, यहाँ पे देखिए निजी अनुभव यानी खुद के अनुभवों के आधार पर कह रहा है कि, ठीक है, ये हमारा गलत हो गया, ठीक है। अब देखिए भाषा सीखने की त्रुटियाँ बिल्कुल ना करेगी, भाषा जो बालक सीखेगा पहले त्रुटियों के माध्यम से ही तो सीखेगा, यानी पहले पहले कुछ प्रश्नों को क्या करेगा, कुछ प्रश्नों को वो गलत करेगा, फिर कुछ प्रश्नों को गलत करेगा, लेकिन करते करते वो पहले सीख लेगा, ठीक है। अगर वो क को उसको सीखना है तो पहले हम उसे कबूतर दिखाएंगे, ठीक है, या फिर कौवा दिखाएंगे, उसके माध्यम से क्या करेंगे, या कोई वस्तु दिखाएंगे, उसके माध्यम से हम बताएंगे कि देखो ये क है, क से होता है हमारा कौवा, ठीक है। तो बालक त्रुटियों के माध्यम से ही सीखता है, ठीक है। तो ये भी गलत हो गया, निजी के लिए, दूसरा भी गलत हो गया, यहाँ पे बिल्कुल ना करें, गलतियाँ हो सकती है। और तीसरा करा है कि बारीकी संदर्भ संदर्भ बोध, यानी उसको सीखने में कितने अच्छे से आप रुचि ले रहे हैं और हतोत्साहित कर रहे हैं, यानी उनको प्रेरित कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर जो जाएगा हमारा तीसरे पे जाएगा, भाषा व्याकरण के नियम पर बल देना है, ठीक है, ये हमारा गलत हो गया, ठीक है। तो राइट आंसर जो गया है हमारा यहाँ पे तीसरे के साथ गया है, ठीक है। आज के प्रश्न आप लोगों को कैसे लगे, नीचे उत्तर दिया गया है, कमेंट बॉक्स में आप लोग अपने तर्क को रखिए, ठीक है। और अब बता दें कि आज के प्रश्न जितने भी थे बहुत ही महत्वपूर्ण थे, ठीक है। और आज के प्रश्न आप लोगों को कैसे लगे एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि। और देखिए यहाँ पे कितना इंटरेस्टिंग था कि कटप्पा ने बाहुबली के द्वारा कैसे सीखा, ठीक है। तो यहाँ पे हिंदी को कैसे सीखने के लिए कटप्पा ने मामा को, बाहुबली को मार दिया, ठीक है। तो आज के प्रश्न कैसे लगे और बता दीजिएगा, और थीम्स पे मत जाइएगा।